Back to Arit Chugh vlog. और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैं अपनी जो फ्यूचर में अब जो वीडियो एडिट करूँगा वो कैसे करूँगा। फर्स्ट मैंने अपना एक लैपटॉप लिया, ठीक है। <clears throat> इसकी स्पेसिफिकेशंस मैं आपको जनरली बता देता हूँ। इसमें राइजन फाइव का एक तो प्रोसेसर लगा हुआ है और ए एम डी रेडन के ग्राफिक कार्ड है जो कि चार जी बी का है और इसमें रैम डली हुई है वो आठ जी बी की है, ठीक है। अब ये हमारे को इतना एलिजिबल कर देता है कि हम जी टी ए फाइव भी खेल सकते हैं इस पर और एक फोर के वीडियो भी एडिट कर सकते हैं। तो मैं जो फोर के वीडियो एडिट करता हूँ वो करूँगा मैं इसके वीडियो प्रॉग व्लॉगर, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से कर लेना। फोर के में फ्री दे देता है, तो मैं इसका सिंपल ओवरव्यू दे देता ये इसकी यहाँ पे होगा, ओके। हाँ, तो अब ये वाला है हमारे को, ये पहले तो अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा और यहाँ पे आप रेजोल्यूशन सेट कर सकते हो, फोर के है ना, टेन एटी पी कर सकते हो। वो आपके लैपटॉप की स्पेसिफिकेशंस पे डिपेंड करता है कि आपका लैपटॉप कितना आपका सपोर्ट कर सकता है। तो हम फोर के पे सिलेक्ट करते हैं बिकॉज हमारा सपोर्ट करता है। और एफ पी एस मैं रखूँगा इसको सिक्सटी, बिकॉज जो मैं व्लॉग जो शूट करूँगा वो सिक्सटी एफ पी एस में हो रहा है। तो अगर उससे ज़्यादा करूँगा तो इसका एडिटिंग में टाइम लगेगा और वो क्वालिटी भी नहीं आएगी। तो इसमें न्यू लगेगा, न्यू प्रोजेक्ट पे दबाना। एंड अब ये हमारे को नॉर्मल मिल चुका है। <clears throat> तो यहाँ पे प्लस पे दबाएंगे और कोई भी वीडियो उठा लो जो आपको एडिट करनी है, ठीक है। आ, मैं जैसे उठाता हूँ, रुको, डाउनलोड्स है ना, मैं अपने एक सिंपल वीडियो उठाता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर ली और मैंने ये भी, ये आ गई मेरी वीडियो। यहाँ पे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप की, ये भी उठाई, ये भी यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दी, <clears throat> ठीक है। अब यहाँ पे बीच में भी हम ट्रांजिशन डाल सकते हैं, तो ट्रांजिशन सेलेक्ट करेंगे और फेड एंड फेड आउट लगा देते हैं। मैं यहाँ पे ऐसे सिलेक्ट कर दिया, तब फेड इन फेड आउट वाला चल जाएगा। तो ये फेड इन फेड आउट हो गया। <clears throat> और इसमें काफ़ी अच्छे इफेक्ट्स मिल जाते हैं जो कि हमारे जैसे छोटे मोटे क्रिएटर के लिए बहुत होते हैं, जो कि फ्री में है और विदाउट एनी वाटरमार्क। और ये चीज़ आपको मैं एक चीज़ कहूँ, ये आपको बहुत हेल्प करेगी। और ऐसी ऐसी ऐप्स मैं आपको बताता रहूँगा और जिस जिससे मैं एडिट करता हूँ, जैसे मेरे को अब अब मैं एक और आता है माइक्रोसॉफ्ट का क्लिप क्लिक चाप है ना, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो आपको लैपटॉप में इंस्टॉल करना पड़ता है या फिर इंस्टॉल्ड ही आता है। मैं दिखा देता हूँ आपको, ये रहा।
एक सेकेंड ओपन होता है। तो ये इसमें आपको इफेक्ट्स ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, <clears throat> है ना? बट आपको जो है एक्सपोर्ट सिर्फ़ ये करेगा आपको टेन एटी पी में। बट आपको लिमिटेड ही मिलते हैं इसमें, जैसे मीडिया वगैरह उठाओ तो आपको काफ़ी ये रिकॉर्ड की भी ऑप्शन दे देता है, बट ये सारा कुछ टेन एटी पी में करता है। तो इसमें थोड़ी बहुत आपको जैसे ये देखो स्टिकर्स हो गए, ये काफ़ी अच्छे दे देता है आपको। तो आप ये वाला भी यूज़ कर सकते हो। तो ये स्टिकर्स वगैरह तो मेरा जो होता है ना, मैं ऐसे भी करता हूँ, जब जब मेरे को काफ़ी ज़्यादा फैंसी वीडियो एडिट करनी होती है ना तो मैं ऐसा ये ये वाला सॉफ्टवेयर भी यूज़ कर लेता हूँ, है ना। टेम्पलेट्स भी दे देता है आपको ये कि हाँ आपको अगर थंबनेल बनाना हो या फिर कुछ भी इंट्रो वगैरह जो मर्जी करना हो ना, ये आपको आपको प्री बिल्ड दे देता है। और टेक्स्ट भी यहाँ पे अच्छा है। तो ये इजी टू है एंड ये फ्री है, ये भी वाटरमार्क के बिना आता है। बट इसका जो एक्सपोर्ट है ना, वो सिर्फ टेन एटी टेन एटी पी में करता है। तो मैं आपको एक सोल्यूशन बताऊँ, इसका क्या करो, इसमें आप अपनी फोर के वाली वीडियो डालो, उसको टेन एटी पी में एक्सपोर्ट कर लो और उसके बाद जो है वो वाले सॉफ्टवेयर पे जाओ, ठीक है, वीडियो प्रॉग वाले पे एंड वीडियो प्रॉग व्लॉगर है ना, इस पे जाओ और इस पे एक्सपोर्ट मार दो फोर के में सीधा, बस कोई लोड नहीं है ना। तो आपका ये जो है फोर के में एलिजिबल हो जाएगी। उसके बाद आप उसको कर दो यूट्यूब पे अपलोड एंड आपकी ऐसे हो जाएगी आराम से फ्री में। बट इसका जो क्लिक चैम्प का एक ही ड्रॉबैक है, ये थोड़ा लिमिटेड देता है। जैसे अब ये वाली जो है अच्छे अच्छे ट्रांजिशंस है, जैसे ये वाला डिजिटल ग्लिच है ना, लिक्विड स्वेल, ये सारे आपको जो है इसका सब्सक्रिप्शन में मिलते हैं। तो अगर आप अगर सब्सक्रिप्शन में ले सकते हो, वो भी ज़्यादा महँगी नहीं है, नौ सौ रुपये पर मंथ है। बट अगर अब मान लो अब मेरी जो है मेरी जो है स्टार्टिंग है है ना, तो मैं इतना पे, पे तो करूँगा नहीं पहले, तो मेरे को तो फ्री में चाहिए। तो मैं फ्री वाली जो मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ वो कर सकते हो। <clears throat> उससे आपको क्या है, उससे आपको फ्री में फोर के की मिल जाएगी, ताकि एक तो आपकी यूट्यूब पे फोर के में वीडियो अपलोड हो जाएगी और साथ में आपको अच्छी फैंसी वीडियो भी बन जाएगी। तो ये दो चीज़ें आप कर सकते हो, यही चीज़ मैं करता हूँ और आप भी कर सकते हो और अपना चैनल खोल सकते हो। सो, और भी चीज़ें हैं। सो, अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो मैं फ़ोन वाली भी आपको एक बारी बताऊंगा वो, बट अलग वीडियो होगी, वो अलग वीडियो बनाऊंगा मैं कि आप जो है फ़ोन में अच्छी वीडियो कैसे कर सकते हो। बट वो सिर्फ टेन एटी पी सपोर्ट क्या करेगा, फोर के उस पर नहीं होगी, बट टेन एटी पी में आपको बहुत अच्छा ऐप बताऊंगा, तो वो भी आप ज़रूर चेक करना। सो, ये वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो बिकॉज़ उस पर मैं व्लॉग भी डाला करूँगा एंड ऐसी ऐसी वीडियोस भी डाला करूँगा जिससे आपको टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती रहे कि मैं कैसे अपनी वीडियो एडिट करता हूँ। बिकॉज़ काफ़ी सारी लोगों का आता है मेरे को कमेंट कि आप कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो। तो मैं अब फ्यूचर में तो ये यूज़ करूँगा, उससे पहले मैं फ़ोन में जो करता था वो मैं अलग वीडियो डालूँगा, आपको बता दूँगा। तो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो ये चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड इस वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो जितना आप कर सकते हो। एंड आज के लिए इतना ही, बाय।
सामने आपको जो मैंने बताई थी फोर के में व्लॉग शूट किया था। <clears throat> व्लॉग तो नहीं, एक छोटी सी पाँच छः मिनट की वीडियो शूट करी थी और इसका स्टोरेज साइज़ देख रहे हो? टू पॉइंट फोर जी बी तो अगर क्वालिटी अपग्रेड करते हो ना तो आपको इतना तो करना ही पड़ता है। तो आपको एक अच्छी स्टोरेज भी चाहिए। मैं मैक्स टू मैक्स कहूँगा, अगर आप बैकअप नहीं लेते ना अपनी वीडियो का, जैसे <clears throat> मैं बैकअप नहीं लेता अपनी वीडियो का, मेरे को होता है कि एक बार यूट्यूब पे अपलोड होगी, उसके बाद कोई नहीं, मैं उसको डाउनलोड करके फिर से कर सकता हूँ। अगर आप बैकअप लेते हो ना तो आपको वन टी बी के हार्ड डिस्क तो एटलीस्ट चाहिए ही चाहिए। तो एक या फिर एडिटिंग करने के लिए भी ना आपको वन टी बी के हार्ड डिस्क तो मैं रिकमेंड करूँगा ही, बट अगर आपके पास फाइव हंड्रेड ट्वेल्व है वो भी चल जाएगी। तो बट आपको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा। एंड <clears throat> मैं आपको एक चीज़ कहूँ, बट आप इसको जो हार्ड डिस्क की जगह ना, ऐसे हार्ड डिस्क की जगह ना एस एस डी यूज़ करा करो, बिकॉज़ उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है। एंड अभी मैंने थोड़ी देर में किया था ना और इतनी जल्दी हो चुका है। एंड एस एस डी की स्पीड आपको पता ही है कितनी ज़्यादा होती है, तो प्लीज़ इंश्योर करना जब आप फोर के करो ना या फिर टेन एटी पी भी करो ना, अगर आपको काफ़ी अच्छी स्पीड चाहिए ना तो प्लीज़ एस एस डी लगा लेना, हार्ड डिस्क में ना करना। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना। ये एक और टिप थी, आज के लिए इतना ही।